वैदिक ज्योतिष में बुध को बुद्धि और तर्क का कारक ग्रह माना गया है। यह किसी भी व्यक्ति की कुंडली में उस व्यक्ति के व्यापार को दर्शाता है कि वह अपने व्यापार क्षेत्र में किस प्रकार के सफलता को प्राप्त करेगा, सफल हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। साथ ही हमारी बुद्धि कैसी होगी, हमारी वाणी कैसी होगी, हमारी सोचने की क्षमता कैसी होगी, हम जो तर्क करते हैं वह कितना प्रभाव अगले व्यक्ति पर छोड़ेगा, इन सब का जो निर्धारण होता है वह बुध ग्रह ही करता है। व्यक्ति की वाणी में कितनी मिठास रहेगी जिससे लोग उसकी ओर आकर्षित होंगे, यह सब बुध ग्रह ही निर्धारित करते हैं। बुध राशि चक्र की बारह राशियों में से मिथुन और कन्या राशि के स्वामी हैं। यह अपनी कन्या राशि में पंद्रह डिग्री तक उच्च की अवस्था में होते हैं, जबकि देवगुरु बृहस्पति की मीन राशि में इनकी नीच अवस्था होती है। अगर किसी भी कुंडली में बुध अपनी स्वामित्व वाली मिथुन राशि या कन्या राशि में मौजूद होते हैं, वह भी शुभ स्थिति में, तो यह जातक को काफी अच्छे परिणाम देते हैं। ऐसे जातक व्यापार के क्षेत्र में, ट्रेड के क्षेत्र में अपार सफलता को प्राप्त कर पाते हैं। अब आने वाले April माह में बुध वक्री गति शुरू करने वाले हैं। बुध की वक्री अवस्था के दौरान हमारी बारह राशियों पर अच्छे बुरे दोनों प्रकार के परिणाम देखने को मिलेंगे। किसी भी ग्रह की वक्री अवस्था वह है जब उसकी गति में अंतर आ जाता है। बुध की यह वक्री अवस्था मेष राशि में होने जा रही है। मेष राशि में बुध का वक्री होना मिले जुले परिणाम लेकर आने वाला है। बहुत से जातकों को इस समय अवधि में सट्टेबाजी, व्यापार और करियर क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त हो पाएगी और करियर क्षेत्र में भी अच्छी प्रगति प्राप्त होगी। वहीं जो लोग लॉजिस्टिक और IT के क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए भी बुध की वक्री अवस्था शानदार साबित होगी। बुध की वक्री अवस्था गूढ़ ज्ञान अर्जित करने के लिए, पैतृक संपत्ति से धन लाभ प्राप्त करने के लिए काफी मददगार बहुत से लोगों के लिए होने वाली है। इस वक्री अवस्था के दौरान बहुत से लोगों के लिए धन लाभ के योग बनेंगे। इसके विपरीत बुध की वक्री अवस्था के नकारात्मक परिणाम में स्वास्थ्य संबंधित परेशानियों का इस समय अवधि में बहुत से लोगों को सामना करना पड़ेगा। इसमें एलर्जी जैसी समस्याएं, तंत्रिका तंत्र जैसी समस्याएं, पाचन तंत्र जैसी समस्याएं, इस प्रकार की समस्याओं में बढ़ोतरी देखी जाएगी। लेकिन यह किन राशियों के लिए होगी और किन राशियों के लिए शुभता इस समय अवधि में देखी जाएगी, तो इन सब पर हम आगे वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो बुध का मेष राशि में वक्री अवस्था शुरू करना 21 April 2023 को दिन में एक बजकर पच्चीस मिनट पर होने वाला है। तो बुध की इस वक्री अवस्था का हमारी बारह राशि के जातकों के जीवन पर किस प्रकार का प्रभाव दिखाई देगा, इस वीडियो को हम दो भागों में बांटते हुए आज की वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं प्रथम की छह राशियों के बारे में, जिसमें मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, इन छह राशियों के बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करेंगे।
और बाकी बची हुई छह राशियों के बारे में हम कल की वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहे और जो नए व्यूअर्स चैनल पर हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं मेष राशि के बारे में। मेष राशि के लिए बुध तीसरे और छठे भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में बुध आपके लग्न भाव यानी कि आत्मा और शरीर के भाव पर वक्री गति शुरू करेंगे। इस वक्री अवस्था के दौरान आप अपने जीवन से जुड़े हुए फैसलों को आसानी से ले पाएंगे और जो आप फैसले लेंगे उनसे आपको शुभ परिणाम भी प्राप्त होने वाले हैं। इस समय अवधि में आपको अपने नौकरी क्षेत्र में प्रगति देखने को मिलेगी और आप अपने करियर क्षेत्र में संतुष्ट नजर आएंगे। मेष राशि के जातकों को नौकरी क्षेत्र में अच्छे अवसर हाथ लग सकते हैं। यह वक्री अवस्था आपके विदेश गमन के भी प्रबल योग बनाने जा रही है। व्यापारी जातकों के लिए बुध की यह वक्री अवस्था अपार लाभ लेकर आने वाली है। हालांकि आर्थिक स्थिति के लिए यह वक्री अवस्था उतनी शुभ नहीं कही जा सकती, क्योंकि इस समय अवधि में आपके खर्चों में वृद्धि देखने को मिलेगी। हो सकता है आपको इस समय अवधि में कोई कर्ज लेना पड़े। आपके ऊपर परिवार का भी बोझ अधिक रहने वाला है, जिसके कारण आपको कभी-कभी मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। आपके जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते में तालमेल की कमी देखने को मिलेगी। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए ओम बुम बुधाय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए बुध दूसरे और पांचवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में बुध आपके व्यय और हानि के बारहवें भाव पर वक्री गति शुरू करेंगे। यह वक्री गति आपके खर्चों में वृद्धि लेकर आने वाली है। इस समय अवधि में पारिवारिक मतभेद की भी पूर्ण आशंका बनने जा रही है। हो सकता है इस समय अवधि में आपकी कोई धन हानि भी हो। करियर के दृष्टिकोण से भी इस समय अवधि में आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही आपके हर एक कार्य में इस समय अवधि में रुकावटें देखने को आपको मिलेंगी। कार्य क्षेत्र में काम के दबाव में भी वृद्धि होगी। आप जितनी मेहनत करेंगे उसकी सराहना आपको प्राप्त नहीं हो पाएगी। आर्थिक तौर पर भी आपकी लापरवाही के कारण कोई धन हानि हो सकती है। यात्रा करते वक्त धन को संभाल कर रखें। किसी भी प्रकार का निवेश इस समय अवधि में ना करें। परिवार के सदस्यों और आपके जीवन साथी के साथ आपके संबंध इस समय अवधि में तालमेल की कमी के कारण मधुर नहीं रह पाएंगे। आपसी विवाद जन्म ले सकते हैं। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए बुधवार के दिन हरी चीजों का दान करें। बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए बुध लग्न भाव और चतुर्थ भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में आय और लाभ के एकादश भाव पर बुध वक्री अवस्था में होंगे। यह गोचर आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। हालांकि आपके जीवन में इस समय अवधि में कुछ बाधाएं भी आएंगी, लेकिन आप उनको पार करने के बाद अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। करियर क्षेत्र में बुध की वक्री अवस्था आपको बेहतर परिणाम देगी।
आपको नौकरी के सिलसिले में विदेश यात्रा का मौका मिल सकता है। कार्य क्षेत्र में आप इस समय अवधि में बहुत अच्छी मेहनत करेंगे, जिसका आपको शुभ परिणाम के रूप में पदोन्नति प्राप्त हो सकती है। आपके वरिष्ठ आपके कार्य की सराहना करेंगे। व्यापारी जातक इस समय अवधि में काफी मजबूत स्थिति में रहने वाले हैं। आप अपने व्यापार क्षेत्र में मिलने वाले मौकों का फायदा उठाते हुए नजर आएंगे तथा उससे आप अच्छा लाभ भी अर्जित कर पाएंगे। आप अपने प्रतिद्वंदियों को कड़ी प्रतिस्पर्धा देंगे। आर्थिक रूप से भी बुध की यह वक्री अवस्था आपके लिए लाभ की स्थिति लेकर आई है। रिलेशनशिप के लिहाज से भी, चाहे प्रेम संबंध हो या दाम्पत्य जीवन, उसमें आपके रिश्ते बहुत अच्छे रहेंगे। आपके आपसी प्रेम में वृद्धि होगी। परिवार के साथ माहौल आपका अच्छा बना रहेगा। स्वास्थ्य के लिए भी यह गोचर आपको शुभता देने वाला है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए बुधवार के दिन गाय को हरा चारा खिलाएं। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए बुध तीसरे और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में कर्म के दसम भाव पर बुध वक्री गति शुरू करेंगे। बुध आपके बारहवें भाव के स्वामी होकर दसम भाव पर वक्री हो रहे हैं। इसके कारण आपके करियर की रफ्तार थोड़ी धीमी इस समय अवधि में हो सकती है। इस समय अवधि में कार्य क्षेत्र में आपका प्रदर्शन भी उतना अच्छा नहीं रह पाएगा, यानी कि करियर में आपको अधिक सावधानी बरतनी होगी। इस दौरान आपको नौकरी में बदलाव का भी सामना करना पड़ सकता है। आप अपनी मौजूदा नौकरी से असंतुष्ट नजर आने वाले हैं। हो सकता है इस समय अवधि में आपको अपनी नौकरी से भी हाथ धोना पड़े। व्यापारी जातकों को भी बुध की इस वक्री अवस्था में वह मुनाफा प्राप्त नहीं हो पाएगा जितना वह मेहनत कर रहे हैं। आपके विरोधी व्यापार क्षेत्र में आपको कड़ी टक्कर देने वाले हैं। आर्थिक तौर पर भी आपके आय में कमी और खर्चों में वृद्धि इस समय अवधि में देखने को मिलेगी। स्वास्थ्य पर भी आपको धन खर्च करना पड़ सकता है। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए ओम ब्रांग ब्रिंग ब्रोंग सह बुधाय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए बुध दूसरे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में भाग्य और पिता के नवम भाव पर बुध वक्री गति शुरू करेंगे। बुध की यह वक्री अवस्था सिंह राशि के जातकों के लिए काफी लाभकारी सिद्ध होने वाली है। आपके लिए लाभ के प्रबल योग इस समय अवधि में बनने जा रहे हैं, क्योंकि आपके आय भाव के स्वामी आपके भाग्य भाव में वक्री गति शुरू करेंगे। इस समय अवधि में आप अपनी क्षमताओं को पहचान पाएंगे, जिसकी बदौलत आप अच्छी सफलता अर्जित कर सकते हैं। यह गोचर आपको तीर्थ स्थलों पर जाने का मौका देने वाला है। आपकी सभी मनोकामनाएं बुध की इस वक्री अवस्था में पूरी होंगी। करियर के लिहाज से भी यह वक्री अवस्था इस समय अवधि में आपको प्रमोशन दे सकती है। कार्य क्षेत्र में आपके मान सम्मान में वृद्धि देगी। साथ ही आपको विदेश यात्रा का मौका मिल सकता है।
आपके आत्मविश्वास में भी बुध की यह वक्री अवस्था वृद्धि लेकर आने वाली है। आपका व्यापार भी इस समय अवधि में फलता फूलता दिखाई दे रहा है। बुध की इस वक्री अवस्था के दौरान आप काफी भाग्यशाली रहेंगे। आपका दाम्पत्य जीवन उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य में भी आपको शुभ परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। पुरानी बीमारियों से आपको राहत मिलेगी। इस वक्री अवस्था को और अधिक शुभ करने के लिए भगवान गणेश की नित्य आराधना करें। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए बुध लग्न भाव और दसम भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में अनिश्चितताओं और आयु के अष्टम भाव पर बुध वक्री गति शुरू करेंगे। यह वक्री अवस्था आपके लिए समस्याएं लेकर आ सकती है। करियर में आपको अनेक प्रकार की परेशानियों का इस समय अवधि में सामना करना पड़ेगा। साथ ही आप इस समय अवधि में असुरक्षा की भावना से ग्रस्त हो सकते हैं। बुध का आपके अष्टम भाव पर वक्री होना और जो आपके दसम भाव के भी स्वामी है, इसके लिए कार्य क्षेत्र के लिए यह स्थिति अच्छी नहीं कही जा सकती। आपका कार्य क्षेत्र में मन नहीं लगने वाला है। गुप्त शत्रु आपको परेशान करेंगे। कार्य का दबाव अधिक होने के कारण आप अपनी वर्तमान नौकरी को छोड़ने की योजना बना सकते हैं या किन्हीं कारणों से आपकी नौकरी भी जा सकती है। व्यापार के दृष्टिकोण से भी आप जो लाभ की उम्मीद लगाए बैठे थे उतना लाभ आपको प्राप्त इस समय अवधि में नहीं होगा। आर्थिक तौर पर आपके खर्चों में वृद्धि देखने को मिलेगी। इस समय अवधि में किसी प्रकार की धन हानि होने की भी संभावनाएं बढ़ रही है। आपकी अपने जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर बहस हो सकती है। स्वास्थ्य समस्याओं पर भी आपको धन खर्च करना पड़ सकता है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए बुध के बीज मंत्रों का नित्य 108 बार जाप करें। तो यह था वक्री बुध का प्रथम की छह राशियों पर पड़ने वाला प्रभाव। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।